ਜਿਹਨੇ ਫਸਲਾਂ ਸੀ ਪਾਲੀਆਂ, ਸ਼ਾਮ ਧੁੰਦਲੀ ਜਹੀ ਚ ਗੰਨੇ ਚੁੱਪਣੇ, ਉਹ ਨਿੱਘੀਆਂ ਰਜਾਈਆਂ ਰਾਤਾਂ ਕਾਲੀਆਂ ਰਾਤਾਂ।
प्रभु यीशु मसीह के नाम में आप सभी को जय मसीह की। Jesus voice YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटे को भी ऑन कर लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन हर समय आपको मिलता रहे। मेरे प्रिय भाई बहनों, आज मैं आपको एक ऐसे गांव के बारे में बताने वाला हूं कि जहां पर सबसे ज़्यादा मसीही लोग, क्रिश्चियन लोग रहते हैं। उस गांव में लगभग अस्सी परसेंट जो क्रिश्चियनों के घर हैं और सबसे ज़्यादा उस गांव में मसीही लोग रहते हैं। अलग-अलग राज्यों में हम देख सकते हैं कि अलग-अलग राज्यों में कई जगहों पर सबसे ज़्यादा मसीही लोग रहते हैं, लेकिन आज मैं आपको एक ऐसा गांव बताने वाला हूं जो कि सबसे ज़्यादा आबादी वाला और सबसे ज़्यादा क्रिश्चियन लोग रहने वाला गांव कहा जाता है। ये जो गांव है वो हरियाणा राज्य में है और कैथल जिले में है। अगर किसी का अभिवादन वहां पर करना है तो जय मसीह बोलना पड़ेगा। जी हाँ, इस प्रकार का जो गांव है, जो एक मिसाल है, जो एक प्रभु यीशु मसीह की शिक्षाओं के ऊपर आधारित है और उस गांव को राष्ट्रपति के द्वारा भी सम्मानित किया गया है। आइए जानते हैं उस गांव के बारे में। तो ये जो गांव का नाम है Santokh Majra करके उस गांव का नाम है। पहले इसका नाम ईसाई खेड़ा था क्योंकि वहां पर सबसे ज़्यादा क्रिश्चियन लोग रहते थे। सबसे ज़्यादा उसे Santokh Majra के नाम से जाना जाता है। वहां पर एक प्रसिद्ध चर्च भी है, वहां पर सीएनआई का चर्च भी है जो सबसे बड़ा चर्च भी है। तो न्यूज़ के अनुसार बताया गया है कि हरियाणा का एक ऐसा गांव जहां हर घर ईसाइयों का है, मिल चुका है निर्मल पुरस्कार। जी हाँ, राष्ट्रपति के द्वारा इस गांव को सम्मानित भी किया गया है। दो सौ साल पहले मिशनरियों ने कैथल के कस्बे रासोद के पास अपने ठहरने के लिए एक विश्राम गृह बनाया था। वहां प्रार्थना करने के लिए एक छोटा चर्च भी बनाया था जो आज उस क्षेत्र का सबसे बड़ा चर्च है। विश्राम गृह वाली जगह पर अब दो हज़ार पाँच सौ की आबादी वाला गांव ईसाई खेड़ा है, जिसका दूसरा नाम Santokh Majra भी है। हर रविवार को यहाँ विशेष बाइबल ट्रेनिंग भी होती है। पाँच से चौदह साल तक के बच्चों को बाइबल की शिक्षाएं दी जाती है। वहाँ पर लगभग तीन घंटे तक क्लास चलती है और वहाँ का जो शिक्षक है वो केवल महिला ही रहती है। गांव में चर्च के नाम पर लगभग पच्चीस एकड़ जमीन है।
जबकि पंचायत के नाम पर 28 एकड़ कृषि की जमीन है। 10 साल तक गांव के रहे सरपंच, जिनका नाम है जोसफ दास, बताते हैं कि यहाँ हर परिवार अपने बच्चों की शिक्षा पर बल देता है। यहाँ पर 8वीं तक स्कूल है और लगभग 1050 मतदाता है। गांव को प्रतिभा पाटिल जो कि राष्ट्रपति थी, उनसे निर्मल पुरस्कार भी हासिल है और जल बचाव के लिए जिले में इसे प्रथम पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। निर्मल पुरस्कार उनको दिया जाता है, ये पंचायत को दिया जाता है, गांव को दिया जाता है, जो गांव सबसे साफ सुथरा है, स्वस्थ है और स्वस्थ में सबसे वन है, उन्हें ये पुरस्कार दिया जाता है। और जो Santokh Majra को भी प्रतिभा पाटिल जो राष्ट्रपति है उनके द्वारा ये पुरस्कार मिला भी है और जिले के जल बचाव में सर्वप्रथम स्थान इस गांव को मिला है। मतलब ये जो गांव है वो प्रख्यात है, यहाँ पर 80% से ज़्यादा मसीही लोग रहते हैं। यहाँ के सरपंच जोसफ दास ने बताया कि अगर शादी करना है तो शादी केवल मसीही में ही होगी, अन्यथा और भी किसी रीति रिवाज में नहीं होगी। जोसफ दास ने बताया कि इस गांव में लगभग 5 डॉक्टर हैं और 50 स्टाफ नर्स हैं और 7 इंजीनियर हैं। एयरफोर्स में यहाँ के सीएम मार्टिन चौहान, कोई कैप्टन है, कोई एयरफोर्स में भी है और इस गांव के लोगों ने देश की सेवा को भी किया है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप सभी को जय मसीह की। प्रेज।